नमस्कार दोस्तों, जो लोग वीडियो देख रहे हैं और जो लोग नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन घंटी प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो आए सबसे पहले आपको मिले। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आज हम जानेंगे कुदरून के बारे में। कुदरून के पौधे के द्वारा नए पुराने चर्म रोग खुजली ठीक किया जा सकता है। कुदरून जो आप देख रहे हैं चारों तरफ फैला है, ऐसे ही फैला रहता है, मगर बहुत ही कारगर औषधि है। जो लोग कुदरून के बारे में जानते हैं, जो लोग इसका प्रयोग करते हैं, कुदरून दो प्रकार का होता है, एक मीठी होती है और एक कड़वी होती है। मगर दोस्तों ये दोनों एक जैसे देखने में लगती है। इसे खाने के बाद बहुत ही इसे खाने के बाद मालूम चलता है कि कौन सी मीठी है और कौन सी कड़वी है। जो मीठी होती है अक्सर लोग अपने घरों खेतों में लगाते हैं, वो भी सब्जी के लिए, और जो कड़वी होती है वो बरसात के मौसम में अपने आप पौधा तैयार हो जाता है, जिसे जंगली कुदरून भी कहा जाता है। मैं आप लोग को बताना चाहूँगा, जो लोग चर्म रोग खुजली से परेशान हैं, कितना भी पुराना क्यों ना हो चर्म रोग खुजली, उसे ठीक किया जा सकता है। इस कुदरून के पौधे को अलग-अलग देशों में कई नामों से जाना जाता है, जैसे संस्कृत में बिम्बी, रक्त सफा, तुंडी, और हिंदी में कुदरी, बिम्बा, कुल्ली, और गुजरात में घोला, बंगाली में बिम्बू और मराठी में तोंडली, ऐसे कुछ नामों से जाना जाता है। इस कुदरून को अच्छी तरह देख लीजिए, पहचान लीजिए, जिससे आपको पहचानने में परेशानी नहीं होगी। दोस्तों, बहुत ही बेहतरीन औषधि है और बेहतरीन तरीके से काम भी करती है। चलिए दोस्तों, इसके औषधि गुण जानते हैं। दोस्तों, सभी प्रकार के चर्म रोगों को दूर करने के लिए, जैसे दाग, खाज, खुजली, सोराइसिस, एक्जिमा, कुष्ठ रोग, दोस्तों आपको क्या करना है, कुदरून के पत्ते को ज़्यादा मात्रा में लेके आएँ और उसको तिल के तेल में पकाएं, वो भी अच्छी तरह पकाएं। जब वो पक जाए फिर उसको आप रख लें और उसको उस तेल को लगाएं और मालिश करने से सभी प्रकार के चर्म रोग मिट जाते हैं। अगर आप चाहें तो इसके ताज़े पत्तियों का रस निकाल कर लगा सकते हैं और इसके पत्तों का लेप बनाकर भी लगा सकते हैं। चर्म रोग पर जिसे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। पाँच से दस दिन ऐसा करते हैं तो भयंकर से भयंकर चर्म भी ठीक कर देता है। और इसका एक और औषधि गुण जान लीजिए, इसके पत्तियों को घी में भूनकर अगर घाव पर लगाते हैं तो घाव जल्दी भर जाता है। दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में एक और औषधि लेके आएंगे, नई जानकारी के साथ मिलेंगे। वीडियो देखने के लिए आप सबको दिल से धन्यवाद। आप हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें। नमस्कार दोस्तों।